नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। दिल्ली की सियासत में जो है सीबीआई और ईडी की कार्रवाई इतनी ज़्यादा तेज़ी के साथ जारी है कि इसके चपेट में तमाम बड़े नेता जो है वो फंसते हुए जा रहे हैं। ये वो नेता है जिन्होंने ईमानदारी की कस्में खाई थी, ये वो नेता हैं जिनके नाम को लेकर के चर्चाएं ये चल रही थी कि ये भ्रष्टाचार से बेहद ही दूर है, लेकिन बावजूद उसके आज भ्रष्टाचार में लिप्त नजर आ रहे हैं। इन सब चीज़ों के बावजूद हम ये भी देख रहे हैं कि तस्वीर ऐसी निकल करके आ रही है कि जिस नेता ने जो है आंदोलन के दौरान अपनी शुरुआत की राजनीतिक करियर की, वो आज भ्रष्टाचारी बनकर के जो है इस करियर को समाप्त करने वाला है। जी आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, हम बात केजरीवाल और आम आदमी पार्टी की कर रहे हैं, उस पार्टी की बात कर रहे हैं जिस पार्टी को लेकर के दिल्ली की जनता ने इतना भरोसा जताया कि आज भी वो जनता ये मानने को तैयार नहीं है कि manish sisodia गिरफ्तार हुए हैं तो उन्होंने कुछ अपराध किया है या वो आरोपी हैं सीबीआई और ईडी के नज़रिए से। यहाँ तक कि जनता की तरफ से ये तक चिट्ठी में लिख करके देना, कई सारे पत्र लिखना, जेल तक पहुँचाना कि manish sisodia को हम सभी जो है बचा करके रखेंगे। इतना ज़्यादा दिल्ली वासियों से प्यार मिलना, भारत में कई और राज्यों से भी इसी तरीके के प्यार निकल करके आना, आखिरकार किस ओर इशारा कर रहा है? क्या सच में आम आदमी पार्टी जो है भ्रष्टाचार के मामले से अछूत है या फिर भ्रष्टाचार के मामले में पूरी तरीके से लिप्त है? चलिए इस खास प्रोग्राम के माध्यम से हम आपको समझाने की पूरी कोशिश करेंगे कि दिल्ली की राजनीतिक सियासत में जो है क्या बवंडर मच रहा है। मेरे साथ पीयूष जुड़ चुके हैं। पीयूष, आपका बहुत बहुत स्वा-, स्वागत है। दिल्ली की राजनीति को लेकर के लगातार चर्चा चल रही है और उस चर्चा के बीच में जो है ये कहा जा रहा है बार-बार कि आखिरकार जो है, अ, आम आदमी पार्टी के ऊपर इतना बड़ा आरोप कैसे लगा। सबसे पहली बात तो ये खुल करके सामने आ रही। दूसरी बात ये निकल करके आ रही है कि अगर आम आदमी पार्टी के ऊपर आरोप लगा है तो क्या ये छोटी सी पार्टी जब निकल करके इतनी बड़ी पार्टी बन रही थी तो फिर जब आज अपने मुकाम पर पहुंच गई है तो ही सबको याद आ रहा है कि ये भ्रष्टाचारी है, इससे पहले किसी को याद नहीं आया भ्रष्टाचारी हैं ये?
अ, देखिए बिल्कुल मैं आपको बताता हूँ कि पता कैसे लगा। सबसे पहले तो अ, manish sisodia का अगर मैं बात करूँ, भाई सत्येंद्र जैन को मैं साइड रख रहा हूँ। सत्येंद्र जैन को तो देखिए ये था कि अ, उनके पास आय से अधिक संपत्ति होने का जो आरोप था सीबीआई ने लगाया था, सबूत मिले थे 9 महीने से जेल में, अब 10 महीने हो जाएंगे। और अब बात करते हैं manish sisodia, भाई जितना बवाल जो मच रहा है जिसमें arvind kejriwal तक का नाम आ रहा है, वो देखिए कि मामला ऐसा सामने आया था कि दिल्ली में आप सभी को पता होगा कि शराब जो है जो मदिरा है वो काफ़ी सस्ते दरों पर मिलने लगी थी, यानी कि दिल्ली सरकार ने अपनी एक एक्साइज पॉलिसी लाए थे, यानी कि एक शराब की जो आबकारी नीति है वो लाए थे। नई नीति थी, काफ़ी अच्छी लग रही थी दिल्ली वालों को, आ, लेकिन वो अचानक से ही एकदम से ही आने के एक साल के भीतर ही वो नीति वापस ले ली गई।
जी।
जब वो नीति वापस ली गई तो देखिए यहाँ पर काफी खुलासे हुए। हालांकि मैं आपको बता देता हूं कि नीति जिस दिन वापस ली गई थी उससे एक डेढ़ हफ्ते पहले ही एलजी ने जो सीबीआई है उसको पत्र लिखा था और बोला था कि जो आबकारी नीति arvindkejriwal manishsisodia ने जो बनाई है, आपको पता है कि manish sisodia दिल्ली के आबकारी मंत्री थे, तो इसलिए देखिए उनको उन्होंने ये पॉलिसी बनाई थी।
जी।
तो एलजी ने साफ बोला कि मुझे इस पॉलिसी में कुछ ना कुछ गड़बड़ लग रही है। ट्रांजैक्शंस जो हो रहे थे, बार बार जो मोबाइल तोड़े जा रहे थे, उस पर शक हुआ। फिर सीबीआई ने जांच की, आप सभी को पता अब क्या हो रहा है।
जी।
तो ये सारा देखिए पूरा था कि उनकी जो एक तो manish sisodia ने अपने जो चौदह मोबाइल एक साल के अंदर देखिए चौदह मोबाइल जो उन्होंने तोड़े थे, उसकी वजह से वो शक के रडार में आए थे। साथ ही साथ देखिए जो विजय नायर है, जो उनकी जो ट्रांजैक्शन थी वो कुछ ज़्यादा ही हो रही थी, इसलिए सीबीआई और ईडी को शक हुआ था और गिरफ्तार कर लिया गया था और ये सारी जांच अब हो रही है।
जी।
अब आपने पूछा कि देखिए कि पहले क्यों नहीं याद आई, अब क्यों याद आ रही कि भ्रष्टाचार की, क्योंकि देखिए कि उस वक्त नई नई पार्टी थी, 2014 में arvindkejriwal जुड़े थे, पार्टी बनाई थी और 15 में देखिए इलेक्शन से पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाई थी।
जी।
तो देखिए जब इतने सारे देखिए नई नई सरकार थी, नई नई सरकार देखिए वादे करती है अपने आप को मजबूत करने के लिए, कोई भी ऐसा काम नहीं करने देना चाहती है जिससे कि लोगों को शक हो। ये नई सरकार के देखिए पूरा होता है, क्योंकि देखिए कोई भी सरकार आएगी पहले जमना चाहेगी, उसके बाद ही तो देखिए अगर कोई अगर दो गलत काम करना चाहती है, भ्रष्टाचार करने, तो बाद में अगर एकदम से आके थोड़ा ना कर दी। तो ये टाइम होता गया उनके जो मंत्री हैं, क्योंकि जब आपको पता है 2015 में केजरीवाल की सरकार बनी थी दिल्ली में, उसके बाद दोबारा बनी थी, तो इस भीतर तीन से चार नेता जो है उन्होंने arvindkejriwal पर इल्जाम लगाए थे काफी, जिसमें सबसे ऊपर देखिए कपिल मिश्रा और अलका लांबा और आपने देखिए कुमार विश्वास, जो तीनों देखिए नेता हैं, उन्होंने यह इल्जाम लगाए थे केजरीवाल अपनी कुर्सी के लिए देश को बेच सकते हैं।
जी। जी।
ये काफी बड़ा इल्जाम उन्होंने लगाया था। और अब आपको दिख रहा है कि जितनी भी देखिए जांच हो रही है, केजरीवाल और उनके मंत्री जो हैं उसमें फंसते जा रहे हैं। और केजरीवाल देखिए ऐसा हो सकता है कि उनका भी नाम जो है वो सीबीआई की चार्जशीट में जो कि है इस वक्त वो और ज्यादा पक्का हो जाए, ये तरीके थोड़ा सा डर लग रहा है अभी।
पीयूष, अभी आपने बोला कि नई सरकार थी तो इसलिए जो है थोड़ा सा समय लग गया, अब जा कर के मामला सामने निकल करके आ रहा है।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन नई सरकार आती है तो मुझे लगता है जहाँ तक कि अभी तक जितनी भी नई सरकार आई है उन तमाम सरकारें में के बीच में, तमाम नई पार्टियों के बीच में जो है हमने हमेशा वोट बैंक का बहुत बड़ा फ़र्क देखा है कि वोट बैंक उनको पहले ही बार में इतनी ज़्यादा नहीं मिल जाती है।
हम्म। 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 हम्म।
67, सीटों पर जीत हासिल करना अरविंद केजरीवाल, वो भी दूसरी बार के चुनाव में जो कुछ ही महीनों के बाद हो गए, उस चुनाव में 67 सीटों पर जीत हासिल करना कहीं ना कहीं जनता के दिल में एक भरोसा, प्यार तो जताया था, तभी वो इस मुकाम तक पहुंचे थे।
बिल्कुल।
आज उस मुकाम पर पहुंचने के बाद अरविंद केजरीवाल जिस तरीके से अपने मुद्दे में घिरते हुए आज नजर आ रहे हैं, क्या लग रहा है कि अब जो चुनाव होगा क्या जनता दोबारा से उन पर भरोसा जता पाएगी?
देखिए, कहीं ना कहीं अगर बात की जाए तो सबसे पहले 67 आई थी और उसके बाद देखिए पांच सीटें और घट गई थी, यानी कि इस वक्त दिल्ली में बासठ विधायक है अरविंद केजरीवाल के, सत्तर टोटल सीटें हैं और आठ जो है वो आईएनसी और बीजेपी के हैं। तो अब देखिए कि यहाँ पर अगर मैं बोलना चाहूँगा कि आपने पूछा आगे आने वाले टाइम में दिल्ली में अगर इलेक्शन होंगे अभी तो क्या जनता भरोसा कर पाएगी अरविंद केजरीवाल पे? ये देखिए कि थोड़ा सा अब मुझे इसमें, क्योंकि देखिए सरकार मेरे ख्याल से बन जाएगी, ऐसा नहीं है कि सरकार नहीं बन पाएगी, सरकार बन जाएगी, लेकिन सीट जो है ना वो मेरे ख्याल से और कम हो जाएगी। लगातार देखिए कि
पीयूष, बीच में रोक रही हूँ, आपको शायद याद होगा कि अभी तक जिन राज्यों में भी चुनावी समीकरण बदलते हैं, वो जिस जगह पर बीजेपी होती है या कांग्रेस आ जाती है, उसकी जगह पे कांग्रेस होती है तो बीजेपी आ जाती है, वहाँ पे अगर आप आंकड़े देखेंगे अगर उनके चुनावी नतीजों का, तो मुझे नहीं लगता कि इतना बड़ा अंतर जो है उनके चुनावी नतीजों में आता होगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म नहीं बिल्कुल, मैं मैं बिल्कुल मैं क्योंकि देखिए लास्ट टाइम जब इलेक्शन जीते थे तो उसके बाद काफ़ी चीज़ें जो है वो बदल गई है।
इनके में तो बहुत छोटा सा एक नतीजा था।
कांग्रेस ने अरविंद केजरीवाल को घेरना शुरू कर दिया है।
जी
कांग्रेस जब तक देखिए अरविंद केजरीवाल को पिछले साल तक, यानी कि मैं दो चार महीने पहले की बात बता रहा हूँ कि कांग्रेस जो है वो इतनी मुखरता से, इतने एग्रेसिवली केजरीवाल के खिलाफ नहीं बोलती थी, लेकिन अब जो है जब से ये सिसोदिया वाला कांड हुआ है तब से देखिए शराब नीति जो आई है तब से ही देखिए काफी ज्यादा मुखरता से बोल रहे हैं।
ठीक है, एक आखिरी जी एक आखिरी और छोटा सा सवाल है, छोटा सा जवाब चाहेंगे आपसे कि अरविंद केजरीवाल को लेकर के अब ये कहा जा रहा है कि जो उनके ऊपर जो है पलटवार अभी बीजेपी कर रही थी, जो ये आपदा उनके ऊपर आई थी, इस आपदा को उन्होंने अब अवसर में बदल दिया है और जनता से सहानुभूति ले रहे हैं। तो क्या लगता है यहाँ पर मनीष सिसोदिया के कंधे पर बंदूक रख करके केजरीवाल चला रहे हैं, यानी कि अब उन मनीष सिसोदिया का वो फायदा उठा रहे हैं?
नहीं बिल्कुल, देखिए फ़ायदा सिर्फ केजरीवाल नहीं, फ़ायदा हर कोई उठाता है इसमें। मैं केजरीवाल को ये नहीं बोल सकता कि वो फ़ायदा उठा रहे सेंटिमेंट्स का, फ़ायदा इसमें पूरे देखिए जब कोई नेता चाहे कोई मरता है, चाहे कोई नेता कैसे बीमार होता है, चाहे कुछ भी होता है, पार्टी उसके सेंटिमेंट्स का फ़ायदा उठाती है। ये सिर्फ केजरीवाल नहीं, बीजेपी और कांग्रेस में भी लागू होती है।
ठीक है, धन्यवाद पीयूष। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है केजरीवाल को सीधे तौर पर अब मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी से बड़ा फायदा पहुंचता हुआ जा रहा है। सवाल कई और भी थे जो हम अगले रिपोर्ट में जरूर चर्चा करेंगे। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next nine news political byte.